जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग जानने वाले हैं इस वीडियो में जीएसटी इन करके tally me बिलिंग कैसे करते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ से स्केप करेंगे और स्केप करके आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ से क्रिएट बटन पे जाइएगा और इंटर प्रेस कीजिएगा। एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा, इसको फुलफिल कीजिएगा। यह फॉर्म है आपके कंपनी क्रिएशन का। तो चलिए हम एक कंपनी बना लेते हैं। जैसे एक कंपनी बना लेते हैं हम ए बी सी के नाम से, ठीक है। इंटर प्रेस करेंगे इंडिया, बिहार और आगे बढ़ेंगे, पिन कोड नंबर डालेंगे चौरासी इकतीस पच्चीस, मोबाइल नंबर डालिएगा, टेलीफोन डालिएगा अगर है तो, नहीं है तो आप आगे बढ़ सकते हैं। ईमेल वेबसाइट, ठीक है, जैसे वेबसाइट मैंने डाल दिया I I C T Sahebganj dot in. चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे यहाँ से और फाइनेंशियल ईयर यहाँ पे डालेंगे हम लोग एक चार बाईस और book from beginning same date रहेगा। आगे बढ़िएगा और पासवर्ड इसमें हम नहीं डालते हैं। फिर इंटर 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 करके और फाइनली एक्सेप्ट कर देना है। एक्सेप्ट कर देने के बाद कुछ इस तरह से आपका डायग्राम जो है ओपन हो जाएगा टैली का। और इसमें हमें सबसे पहले काम क्या करना है कि जीएसटी को यस करना है, ठीक है। तो जीएसटी अप्लीकेबल करने के लिए एफ एलेवन प्रेस करेंगे, यहाँ से हम लोग जाएंगे टैक्सेशन में और इंटर प्रेस करेंगे। यहाँ ऊपर में आपको एक ऑप्शन दिख रहा दिख रहा होगा, enable goods and service tax, ठीक है, जीएसटी। इस ऑप्शन को आपको यस करना है, वाई ई एस लिख करके इंटर प्रेस कीजिएगा। फिर सेट अल्टर जीएसटी डिटेल्स, इसको वाई ई एस और इंटर करेंगे तो एक छोटा सा फिल करने के लिए फॉर्म आएगा। स्टेट पूछेगा, बिहार डालेंगे और यहाँ से जीएसटी नंबर पूछेगा तो हम अपने मन से कुछ भी जीएसटी नंबर एक डाल देते हैं, राइट। और फिर इंटर करके आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद फिर हम लोग इंटर करके फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद फिर से इंटर करेंगे, इंटर करेंगे और इंटर करके फिर से एक बार एक्सेप्ट कर लेंगे। अब बात आती है लेज़र बनाने की। तो बैक जाएंगे, अब हमें कुल मिलाकर के आठ लेज़र बनाने हैं। तो चलिए वन बाई वन करके एक एक लेज़र बनाते हैं। तो सबसे पहले अकाउंट्स इन्फो में जाना है आपको, यहाँ से लेज़र ऑप्शन में जाना है। लेज़र में जाने के बाद इंटर प्रेस कीजिएगा, यहाँ से क्रिएट में जाइएगा और इंटर प्रेस कीजिएगा। क्रिएट में जाने के बाद यहाँ से नेम पूछेगा, फिर अंडर पूछेगा। तो नेम एक बना लेते हैं हम लोग, जैसे मान लिया जाए purchase, P U R C H A S E. अब अंडर ग्रुप कहाँ जाएगा ये, तो परचेज अकाउंट में। तो इसमें से सर्च करना है अप डाउन कर्सर करके परचेज अकाउंट में। नीचे आइएगा, यहाँ से जीएसटी अप्लीकेबल को अप्लीकेबल कर लेंगे। यहाँ से जीएसटी जो है सेट अल्टर जीएसटी डिटेल्स, इसको यस करना है आपको, इंटर करना है। इंटर करने के बाद यहाँ से आपका आ, कुछ ऑप्शंस पूरे नहीं पूछ रहे हैं, ठीक है। हम पहले टोटल ऑप्शंस को यहाँ यस करते हैं। अगर इस तरह से इतना कम ऑप्शन पूछ रहा है तो आप एफ ट्वेल्व यहीं पे प्रेस कीजिएगा, ठीक है। और जितने सारे भी ऑप्शन है सबको आप यस कर लीजिए ताकि आप सारे फॉर्म को फिल कर पाएँ, ठीक है। यस कर लेते हैं। चलिए अब आपसे डिस्क्रिप्शन पूछ रहा है तो यहाँ पे गुड्स से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो G double O D S goods डाल देते हैं। एच एस एन नंबर एक होता है ऑफिशियल, यहाँ कंपनी का एच एस एन नंबर डाल देते हैं, इंटर करेंगे। अब नेट नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में यहाँ पे परचेज टैक्सेबल ले लेते हैं, तो इंटर करेंगे और यहाँ से परचेज टैक्सेबल ले लेते हैं। फिर नीचे करके इंटर आएंगे और यहाँ से इंटीग्रेटेड टैक्स यानी टोटल राउंड ऑफ टैक्स, तो बारह परसेंट पे काम कर रहे हैं तो बारह परसेंट डाल देते हैं। अब सेंट्रल का टैक्स कितना होगा तो सिक्स परसेंट और स्टेट सिक्स परसेंट, दोनों हाफ हाफ ऑटोमेटिक हो जाएगा। केस जीरो परसेंट रखते हैं और इंटर करते हैं। फिर आगे टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स डालते हैं और फाइनली एक्सेप्ट कर देते हैं। एक लेजर आपका कंप्लीट हो गया। अब दूसरा लेजर बनाएंगे I N P U T input C G S T G S T G S T C G S T at the rate of six percent, at the rate of six percent enter करेंगे। अब ये जाता है ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, अंडर ग्रुप आपको यहाँ से ड्यूटीज एंड टैक्सेज डाल लेना है। फिर इंटर करेंगे। अब यहाँ से आप जीएसटी डाल लीजिएगा। जीएसटी डालने के बाद सी मतलब होता है सेंट्रल, मैंने यहाँ बनाया input C G S T at the rate of six percent, तो उसके लिए मुझे यहाँ से सेंट्रल टैक्स लेना होगा क्योंकि सेंट्रल के लिए बना रहे हैं हम। अब परसेंटेज इसका हाफ है सिक्स परसेंट, तो सिक्स परसेंट ले लेंगे, इंटर करेंगे। राउंडिंग मेथड नॉर्मल राउंडिंग रहेगा और इंटर करके फाइनली एक्सेप्ट करेंगे। अब एक बनाएंगे हम लोग I N P U T input S G S T, ठीक है, एस मतलब स्टेट, तो यहाँ से एक बनेगा S G S T at the rate of six percent. Enter करके नीचे आएंगे, duties and taxes under group होगा, इंटर करेंगे। यहाँ से हम type of duties G S T ले लेते हैं। यहाँ से एस मतलब स्टेट, स्टेट टैक्स के लिए एस डाले हैं, परसेंटेज सिक्स ही रहेगा, इंटर करेंगे। राउंडिंग मेथड नॉर्मल राउंडिंग डालेंगे और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अगला लेजर बनाएंगे हम लोग S A L E S sales का, जो कि अंडर जाएगा आपका सेल्स अकाउंट में। यहाँ से सेल्स अकाउंट एक्सेप्टेड करना है, अंडर ग्रुप से इंटर करेंगे। जीएसटी अप्लीकेबल अप्लीकेबल रहेगा। यहाँ से जीएसटी डिटेल्स को आपको यस लिख देना है, इसमें वाई ई एस और इंटर करेंगे। डिस्क्रिप्शन पूछेगा तो यहाँ से डाल लीजिएगा G double O D S goods. H S N number एक डाल लेते हैं, कोई भी ऐसे कंपनी का दिया हुआ रहता है, हम ज़्यादा मतलब नॉर्मली डाल लेते हैं ऐसे ही। चलिए यहाँ से डाल लीजिएगा टैक्सेबल, सेल्स टैक्सेबल, ठीक है, इंटर करेंगे। वैल्यू कितना है, बारह परसेंट है, छः परसेंट, छः परसेंट और केस जीरो परसेंट। सर्विस टैक्स आपका हो जाएगा गुड्स यानी टाइप ऑफ सप्लाई गुड्स और इंटर करेंगे और फाइनली एक्सेप्ट करेंगे। अब एक लेजर और बनेगा जिसका नाम होगा O U T P U T, ठीक है, output C G S T, C G S T at the rate of six percent. Enter करेंगे और इंटर करके नीचे आएंगे। यहाँ से output C G S T at the rate of six percent जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, तो यहाँ से आप डालिएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस, इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद यहाँ से जीएसटी लेंगे और सी सेंट्रल मैंने पहले भी बताया और हाफ प्राइस सिक्स परसेंट यहाँ से और राउंडिंग मेथड नॉर्मल राउंडिंग, फिर एक्सेप्ट करते हैं। एक बनेगा output S G S T, O U T P U T output S G S T At the rate of six percent, ठीक है। इंटर करेंगे, ये भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा, यहाँ से हम जीएसटी ले लेंगे, इंटर करेंगे और सी का एस का मतलब होता है स्टेट, तो यहाँ से हम स्टेट ले लेते हैं और फाइनली इंटर करेंगे और six percent rounding method normal rounding और एक्सेप्ट कर लेंगे। अगला लेजर एक पार्टी नेम के बनाते हैं, तो party name R A J Raj T R A D E R S, suppose Raj traders, ठीक है। इंटर करेंगे, अंडर जाएगा सन्ड्री क्रेडिटर में, बिकॉज ये परचेज के लिए मैंने बनाया इसका ledger. Bill by bill options को नो रखिएगा बिकॉज ये उधार क्रेडिट के लिए होता है, तो इसको नो रखेंगे। इंटर करके नीचे आएंगे और जीएसटी डिटेल्स अगर आपको राज का डिटेल्स भरना है तो आप ऊपर आपको दिख रहा है मेलिंग डिटेल्स आप भर सकते हैं, अदरवाइज आप नीचे आइएगा और जीएसटी को यहाँ से यस कर लेंगे। यस करने के बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर होगा, इंटर करके नीचे आएंगे, एक जीएसटी नंबर राज का डाल लेते हैं, इंटर करेंगे और फाइनली हम एक्सेप्ट करते हैं। एक लेजर बनाएंगे हम S O N U Sonu का, अंडर जाएगा ये सन्ड्री डेटर्स में, ठीक है। यहाँ से सन्ड्री डेटर्स डालेंगे, फिर से वही चीज़ इंटर करके नीचे आएंगे, यहाँ से जीएसटी को हम यस कर लेते हैं और यस करने के बाद रेगुलर और जीएसटी एक नंबर सोनू का डाल लेते हैं, फाइनली इंटर करके एक्सेप्ट करते हैं। फिर एस्केप करके अब हम लोग बैक जाएंगे। लेजर का काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब हम जाएंगे इन्वेंट्री इन्फो में। इन्वेंट्री इन्फो में जाने के बाद पहले यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट बनाएंगे। मुझे पीस का सामान खरीद बिक्री करना है तो सिम्बॉल में पीस दे दिया, पूरा नाम पी आई सी पीस डाला मैंने और यहाँ से एक्सेप्ट कर लिया। फिर बैक गया यहाँ से और ग्रुप बनाया, तो ग्रुप में जाते हैं और एक ग्रुप बना लेते हैं, सपोज कंप्यूटर, क्योंकि कंप्यूटर से रिलेटेड मुझे सामान परचेज का ट्रांजेक्शन करना है, तो C O M P U T E R computer. Under यहाँ से आप डाल लीजिएगा प्राइमरी में कंप्यूटर, ग्रुप एक बना रहे हैं तो ग्रुप हमेशा प्राइमरी में ही जाता है। फिर एक बना लेते हैं बैक जा करके और एक बना लेते हैं हम लोग स्टॉक आइटम, तो स्टॉक आइटम में M O U S C mouse का बना लिए, अंडर यहाँ से हम लोग कंप्यूटर को डाल लिए और यूनिट्स मेजरमेंट ये पीस में बिकने वाला है तो पीस डाल लिए और एक्सेप्ट किए। तो यहाँ से आपको एक चीज़ करना है, यहाँ से हम लोग क्या करते हैं ना, इसमें थोड़ा सा चेंजिंग करते हैं अल्टर में जा करके और माउस का जो मैंने बनाया यहाँ से जीएसटी हम अप्लीकेबल करके इसको यस कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से डिस्क्रिप्शन में गुड्स डाल लेते हैं, जैसे G double O D S goods, enter करेंगे, एच एस एन नंबर डाल लेते हैं और इंटर करके नीचे आएंगे, ऑन वैल्यू रहेगा, टैक्सेबिलिटी टैक्सेबल यहाँ से डाल लेते हैं और रेट बारह परसेंट जी एस टी लगाना है तो बारह परसेंट, फिर छः परसेंट, छः परसेंट, केस जीरो परसेंट और टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रख लेते हैं और फाइनली एक्सेप्ट करते हैं। तो ये जो माउस का मैंने आइटम बनाया तो वहाँ से मुझे जीएसटी यहाँ से यस करने होते हैं स्टॉक आइटम्स में, ठीक है। अब बैक जाएंगे हम, बैक जाने के बाद ट्रांजेक्शन करने के लिए अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे। अकाउंटिंग वाउचर में जाने के बाद आपको एफ नाइन प्रेस करना है या फिर यहाँ से आपको दिख रहा है परचेज का ऑप्शन, यहाँ से परचेज पे क्लिक कीजिएगा, परचेज का बॉक्स खुल करके आ जाएगा। सप्लायर इनवॉइस नंबर्स में कुछ नहीं डालते हैं, डेटा भी छोड़ देते हैं। पार्टी नेम में मैंने आर जे यानी R A J Raj traders का बनाया, इंटर करके नीचे गए और यहाँ से मैंने परचेज का लेजर डाला।
सामान यहाँ पे डाला माउस, कितना पीस खरीद रहे हैं तो सपोज सौ पीस खरीद रहे हैं, अगर एक का दाम तीन सौ पचास रुपया है तो टोटल पैंतीस हज़ार का सामान हुआ मेरा, ठीक है। एक बार इंटर करेंगे, यहाँ पे कर्सर है मेरा, एक बार इंटर करेंगे और इसमें हम लोग लगाएंगे इनपुट सी जी एस टी। यहाँ से input C G S T at the rate of six percent, automatic amount calculate करेगा जी। हाँ, यहाँ से आप ध्यान दीजिएगा, अगर ऑटोमेटिक अमाउंट कैलकुलेट नहीं कर रहा है इसका मतलब आपने गलत लेज़र बनाया है या फिर कहीं ना कहीं आपका ट्रांजेक्शन गलत है। इंटर करेंगे और यहाँ से हम परचेज के साथ इनपुट एक एस जी एस टी लगाते हैं। परचेज के साथ हमेशा इनपुट सी जी एस टी या एस जी एस टी लगाइएगा आप। इक्कीस सौ रुपया काट लिया यहाँ पे और टोटल यहाँ पे वैल्यू जोड़ करके उनचालीस हज़ार दो सौ रुपया आ गया, राइट। अब यहाँ पे एक नरेशन हम लोग लिख लेंगे, जैसे B E I N G being लगा करके आप लिख सकते हैं। परचेज किया था टाइप कर लीजिए P U R C H A S C purchase और इंटर करके एक्सेप्ट कर लिए। तो ये मेरा परचेजिंग का काम हो गया। अब मुझे सेल्स करनी है, तो सेल्स करने के लिए यहाँ से सेल्स वाउचर पे क्लिक करेंगे, सेल्स का बॉक्स खुल जाएगा। पार्टी ने मैंने सेल्स के लिए यहाँ पे बना रखा है सोनू का। इंटर करके नीचे आएंगे, इंटर इंटर और नीचे। चलिए सेल्स का लेजर डाल दिए। सामान मेरे पास माउस का दस पीस है, सौ पीस अवेलेबल है। दस पीस मुझे सेल्स करना है चार सौ पचास के रेट से, फोर फिफ्टी इंटर करेंगे, पैंतालीस सौ का सामान हुआ। एक बार इंटर करके नीचे आएंगे और इसके साथ लगाएंगे output C G S T at the rate of six percent, ठीक है, दो सौ सत्तर रुपया। और फिर हम लोग output S G S T at the rate of दो सौ सत्तर रुपया, ठीक है, दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर यानी पाँच हज़ार चालीस रुपये का अमाउंट बन रहा है। इंटर करेंगे और नरेशन एक छोटा सा लिख देंगे B E I N G being sold, B E I N G being S O L D. अब इसका बिलिंग का हम लोग प्रिंटिंग कैसे करेंगे, ये तो मेरा कम्प्लीटली ट्रांजेक्शन हो गया। अब बिल बनाने के लिए आप एक्सेप्ट जाइएगा अगर बिल प्रिंट करना हो तो, और यहाँ से जाएंगे हम लोग डिस्प्ले ऑप्शन में। डिस्प्ले में जाने के बाद इंटर करेंगे और बिल एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ से डेबुक में जाएंगे, इंटर करेंगे, सेल्स वाले को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि मुझे सेल्स का अगर बिलिंग करना हो तो, और अल्ट के साथ मुझे ई प्रेस करना है, ई अल्ट ई एक्सपोर्ट का ऑप्शन देगा। यहाँ से बैक स्पेस जो होता है कीबोर्ड का बटन, वहाँ से बैक जाइएगा और इसको थोड़ा सा सेटिंग कर लेते हैं। तो डिफ़ॉल्ट ऑल लैंग्वेज रहेगा और इसमें हम जेपीजी बिल प्रिंट करना चाहते हैं। आप एक्सेल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, आप पिछला वीडियो देख सकते हैं इसके लिए। जेपीजी में जाएंगे और यहाँ से ए फोर साइज़ में बिल कर रहे हैं तो ए फोर ले लेते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं, ओवरराइट करते हैं यहाँ से बिल पे। तो देखिए दोस्तों कितना सुंदर सा बिल इनवॉइस यहाँ पे बन करके आपको दिख रहा है। थोड़ा सा मैं जूम करके आपको डिटेल्स बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ से देखिएगा इनवॉइस नंबर से यहाँ जीएसटी डिटेल्स के साथ बिहार का कोड टेन होता है, बायर का नाम, यहाँ पे आपके कंपनी का नाम, यहाँ से नंबर्स वगैरह, यहाँ पे लोगो वगैरह भी लगा सकते हैं। हम इसके लिए वीडियो बनाएंगे, आप ये चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि वीडियो जो भी बनाए आपको नोटिफिकेशन पहले पहुँचे। और यहाँ से जाएंगे, देखिए माउस है, यहाँ से आपका एस एस एन नंबर है, क्वांटिटी है इतना पीस और इतना के रेट से, आउटपुट सी जी एस टी इतना परसेंट इतना के रेट से, और जो भी है यहाँ पे डिटेल्स बताया हुआ है। यहाँ पे taxability value, taxable, central state का अलग अलग करके टोटल अमाउंट दिया हुआ है और टोटल पैसा यहाँ पे आपको बता करके, और यहाँ से नीचे आइएगा तो टोटल यहाँ पे पैसा आपको पाँच हज़ार चालीस का यहाँ पे अमाउंट बता रहा है। तो ये हुआ आपका टोटल ट्रांजेक्शन, ये बिल प्रिंट। अब इसको प्रिंट करने के लिए हम लोग यहाँ से प्रिंट बटन पे जाएंगे, प्रिंट का कमांड देंगे, ऑलरेडी प्रिंट हो जाएगा। ओके दोस्तों, थैंक यू.